क्रिकेट की इंसाइड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हिंदुस्तान न्यूज 24 और सब्से पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकान जरूर दबाएं पिछले साल यानि IPL 2018 में फ्लाप साबित होने वाले इस्टार बल्लेबाज यूराज सिंग ने IPL 2019 के पहले मैच में ही ब्यातरीन अर्ध सतक जड़कर सांदार आगाज किया है इसी के साथ कयास लगाए जाने लगे हैं कि इस विश्फोटक बल्लेबाज की एक बार फिर से अंतराश्टरी या क्रिकेट में वापसी हो सकती है आपको बता दें कि विश्टुकप के लिए 15 सदस्य भारतिय टीम का चयन होना बाकी है और भारत को अभी भी ऐसे बल्लेबाज की तलास है जो चार नमबर पर बल्लेबाजी कर सके ही दरसल यूराज सिंग के टीम इंडिया से बाहर होने के बाद कई बल्लेबाजों को नमबर चार पर बल्लेबाजी के लिए आजमाया گیا लेकिन हर बार नतीजा सिफर निकला वहीं अब भारतिय टीम की ये तलास एक बार फिर से यूराज सिंग पर आकर खतम होती दिख रही है हलांकि यूराज सिंग का हालिया प्रदर्शन घरेलू क्रिकेट में कुछ खास नहीं रहा लेकिन IPL 2019 में दमदार प्रदर्शन यूराज के लिए भारतिय टीम का दरवाजा खोल चकता है T20 अंतराश्ट्रीय क्रिकेट में एक और में 6 चक्के जड़ चुके यूराज सिंग सिर्फ भारत ही नहीं बलकि अंतराश्ट्रीय क्रिकेट का बड़ा नाम है लेकिन भारतिय टीम में वापसी के लिए यूराज सिंग को अंबाती राइडू, लोकेश राहूल और केदार जाधाव जैसे खिलाडियों से बेहतर प्रदर्शन करना होगा मुंबई इंडियन्स के लिए मध्यकरम बल्लेबाद की भूमिका निभाने वाले यूराज सिंग के लिए IPL 2019 क्रिकेट करियर का टर्निंग पॉइंट साबित हो सकता है अब देखना होगा लाए में लोट चुके यूराज सिंग यही फार्म आगे भी बरकरार रखने में काम्याब होते हैं या नहीं दोस्तों यूराज सिंग के आप भी फैन हैं तो इस वीडियो को लाइक और सेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ कोमेंट करके बताएं कि यूराज सिंग को भारतिय टीम में एक बार फिर से देखना चाहते हैं या नहीं